मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. Mumbra RPF ने एक 26 वर्षीय सलमान लियाकत शाह को रेलवे टिकट की कालाबाजारी करते हुए गिरफ्तार किया है। Salman Liyaqat Shah Kadar palace MS college के पास हेवन हाइट्स का रहने वाला है। इसके पास से एक कार्ड टिकट और 40 ऑनलाइन बुकिंग की गई टिकट बरामद किए गए हैं, जिसकी कीमत 1,02,954 रुपये बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि RPF के एके यादव और उनकी टीम को ये सबसे बड़ी कामयाबी मिली है। अक्सर देखा जाता है कि लोग ट्रेनों में यात्रा करने के लिए दलालों से टिकट लेते हैं और यात्रा के दौरान मुसीबतों का सामना भी करना पड़ता है इन यात्रियों को। भारतीय रेल टिकट की कालाबाजारी एक बहुत बड़ा अपराध है। Mumbra RPF को जानकारी मिली थी कि आरक्षण खिड़की के पास एक व्यक्ति एक्सप्रेस व मेल ट्रेनों की टिकट की कालाबाजारी करने के लिए आया हुआ है, जिसके बाद RPF के सब इंस्पेक्टर एके यादव ने अपनी टीम के साथ घेराबंदी कर सलमान लियाकत शाह को पकड़ लिया। इसके पास से 41 टिकट बरामद किए गए हैं, जिसकी कीमत 1,02,954 रुपये है। पूछताछ में इसने ये भी बताया कि भारतीय रेल की टिकट बेचने का इसके पास कोई अधिकार नहीं है, इसके बावजूद भी ये टिकट की कालाबाजारी कर रहा था। RPF के सब इंस्पेक्टर एके यादव ने इस पर क्या जानकारी दी है?
सर, क्या जो व्यक्ति पकड़ा गया है उसके पास से कितने टिकट बरामद हुए हैं, उसका अमाउंट कितना है?
हमारे हेडक्वार्टर द्वारा हमें टाइम टू टाइम जो गाइडलाइंस मिलते हैं कि रेलवे के टिकट अवैध दलाली कंसर्न में रोकथाम हेतु या केस रजिस्टर करने हेतु जो हमें गाइडलाइंस मिलते हैं, उसके क्रम में RPF Mumbra द्वारा एक सस्पिशियस व्यक्ति हमारे PRS में दिखा। उसने कोई भी सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं बता पा रहा था, इसलिए उसे फर्दर इंक्वायरी के लिए हमें चौकी लाया गया। तो इंक्वायरी के दौरान उसने अपना नाम Mohammad Salman Liyaqat Shah, age approximately 26 years, Jeevan height buildings Kausa Mumbra का रहने वाला था। जब उसके साथ इंक्वायरी की गई तो उसके पास से एक कार्ड टिकट और 40 नक्स ई टिकट्स, टोटल 41 टिकट्स, जिसकी कुल वैल्यू 1,02,954 रुपये थी, रिकवर किया गया। तो इस संबंध में जब उससे पूछा गया तो उसने कोई भी सेटिस्फैक्शन आंसर नहीं दिया और उसने ऐसा बताया कि उसके पास रेलवे कोई अथॉरिटी या कोई भी इस तरह का परवाना नहीं है जिससे वह ये बिज़नेस कर रहा है। तो इसके बाद उसको इस मामले में अवैध दलाली, रेल टिकट के अवैध दलाली मामले में गिरफ्तार कर आगे कार्रवाई की जा रही है।
फिलहाल सलमान लियाकत पर मामला दर्ज कर इसे गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं एके यादव ने बताया है कि हमारी नज़र बनी हुई है, अगर कोई भी व्यक्ति रेलवे टिकट की कालाबाजारी करते हुए मिला तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।